बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आइए दोस्तों, आज हम आपको एक बहुत ही मज़े की रेसिपी दिखाते हैं। ये है प्याज, ये अदरक और लहसुन काटा हुआ। ये टमाटर हैं, इसके छिलके उतार के रख लिए गए हैं। यह सब्ज़ मिर्च है, ये कीमा है मटन का, हाथ से बना हुआ है। ये shimla mirch और प्याज कटी हुई। माशाल्लाह ये बहुत ही मज़े की बनेगी इंशाअल्लाह ताला। सुबहान अल्लाह। टमाटर काट के इसके बीज निकाल लिए जाएंगे, छिलके इसके पहले से उतार दिए हैं। ये बीफ फ्रिज में रखा हुआ था, इसलिए अभी बर्फ़ बनी हुई है। इसको धोकर हांडी चढ़ा दी जाएगी। ये सारा छिल के रखा हुआ है, लहसुन, अदरक और प्याज। ये हांडी ऊपर चढ़ा देगी है सब डाल के। ये मसाला डाला जा रहा है, दो चम्मच मिर्च, ये नमक। नमक थोड़ा कम लगता है इसलिए थोड़ा और डाला। हल्दी के दो चम्मच डालेंगे। सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। ये हमने आज स्पेशल बनाई है, आधी चम्मच कूटी हुई मिर्च, लेकिन हमने अपने हिसाब से मसाले डाले हैं, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं जैसा आपको जायका अच्छा लगे। कीमा पकना शुरू हो गया है। सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह, बहुत ही अच्छा तैयार होगा। जिन चीज़ों की ज़रूरत होती है, जिनसे तैयार होता है, हमने आपको दिखा दी हैं। पता नहीं आप लोग सब्सक्राइब भी नहीं करते, शेयर भी नहीं करते, लाइक भी नहीं करते। कुछ अच्छे लोग हैं बस जो शुरू से देखते आ रहे हैं वीडियो। आपको वीडियो देखने से पता नहीं डर लगता है। ये कीमा पानी सूख गया है, अब इसमें घी डालेंगे। अगर आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन दबा दें तो क्या हर्ज है।
फिर हमें भी खुशी होती है कि हमने जो मेहनत की है, उसका जवाब हमें वापस मिला है। अल्हम्दुलिल्लाह, देखें ये कीमा तैयार हो रहा है। अब इसमें सब्ज़ी डाल दी जाएगी। ये मैंने काट के रखी हुई है। ये टमाटर हैं, ये भी काट लिए गए हैं, ये सब्ज़ मिर्च है, ये भी काटी गई है। अब इसको डालेंगे थोड़ा सा कीमे में डालेंगे, सब्ज़ मिर्च भी डालेंगे, थोड़ा डाल के भुनेंगे। उसके बाद फिर माशाल्लाह ये अच्छे से तैयार हो जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, देखें ये कीमा कितना अच्छा भुन गया है। इसमें चमचे से हिलाया जा रहा है, ये काली मिर्च डाली जा रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थोड़ा सा पीसा मसाला डाला गया। प्यारे अल्लाह की शान है, कितनी अच्छी लुक आई है। अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह, खाने में भी बहुत ही टेस्टी होगा। इसमें अब हरी मिर्च भी काटी हुई डाली गई है। थोड़ा टमाटर भी डाला गया है, आधा टमाटर सब्ज़ी के साथ डालेंगे। थोड़ा भून के फिर इसमें सब्ज़ी भी डाल देंगे। इंशाअल्लाह ताला आप खा के देखें कितना मज़ा आएगा। आप छः रोटियाँ खाएँगे, क्योंकि आप दो रोटियाँ खाने की बजाय छः रोटियाँ खाएँगे। अल्हम्दुलिल्लाह, देखें कि मैं के लोग कितनी अच्छी आ गई है, कीमा भून चुका है। प्यारे अल्लाह की शान है, ये ज़ीरा है, सफ़ेद ज़ीरा डाला जाएगा। ये सब चीज़ें कीमे में डाल के भुना जाएगा कीमे को। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की शान है। मेरे प्यारे अल्लाह ने बहुत नेमतें अता की हैं हमें। यह सब्ज़ी डाली जा रही है, shimla mirch और प्याज। इसके साथ ही टमाटर भी डाले जाएंगे। इसको अब थोड़ा हिला दिया जाएगा, कीमे में मिक्स कर दिया जाएगा। अब टमाटर भी डाले गए हैं। ये कीमे में मिक्स करके फिर ऊपर से ढक दिया जाएगा, क्योंकि फिर इसको दम में थोड़ा सा पकाएंगे। सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की शान देखें कितनी प्यारी लुक और इतना ही प्यारा, इससे ज़्यादा प्यारा टेस्ट आएगा।
आप लोग खा के तो देखें पका के, फिर आपको पता चलेगा कि रेसिपी कैसी होती है। मैंने हमेशा सच्चे दिल से रेसिपी बनाई है। ये धनिया सब्ज़ डाला गया। अब इसको मिक्स करके दम पे रख दिया जाएगा, थोड़ा पानी ऐड करके। अल्हम्दुलिल्लाह, पकने तक हम इसका वेट करते हैं। अब इसको ढक देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, सुबहान अल्लाह, देखें कितनी प्यारी लुक है। अल्लाह ताला ने इतनी नेमतें अता की हैं। ये देखें, सब्ज़ी पकनी शुरू हो गई है। वो थोड़ी भून भी चुकी है। अब थोड़ा पानी डाल देंगे ताकि दम पे पक जाए। इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालते क्योंकि ये दम पे ही पक जाती है। थोड़ा सा पानी इसलिए डाला गया कि नीचे ना लगे। ये चाइना में बहुत खाई जाती है, shimla mirch थाईलैंड में भी बहुत खाई जाती है, यूरोपीय मुल्कों में बहुत पसंद की जाती है, इंडिया में भी बहुत पसंद की जाती है। ये सब सब्ज़ रंग में भी होती है, हमारे इलाके में सब्ज़ रंग की होती है, दूसरे इलाकों में सुरख और येलो कलर भी होता है। अल्हम्दुलिल्लाह अब तैयार होने वाली है पक के। ये देखिए कितनी अच्छी लुक आ गई है, पक के तैयार हो गई है। सुबहान अल्लाह। अब आप रोटी के साथ खाएं या नान के साथ खाएं या चावल के साथ खाएं, जिसके साथ मर्ज़ी खाएं, बहुत मज़ा आएगा। आपने भूलना नहीं है, लाइक ज़रूर करना, शेयर भी करना, हमारा भी ख्याल रखना। जब हम आपका ख्याल रखते हैं, हमारे भी सब्सक्राइब कराएं, हमें भी ज़रूरत है। जब आपकी तरफ से भी होते हैं तो हमारा दिल भी बाग बाग हो जाता है कि वाकई हमें भी कोई रिस्पॉन्स देता है और हमारी बेख्याल करता है। अल्लाह ताला कभी हमें भी खुशियाँ अता करेंगे, हम भी खुशियों का मुंह देखेंगे। हम गरीब ज़रूर हैं, हम मगर मुखलिस हैं, दिल के अच्छे हैं। अल्लाह ताला आप पर और हम पर रहम करे। अब मैं चलती हूँ, अल्लाह हाफिज़।